Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। रास्ते में हाथी के दिखने का क्या मतलब होता है? जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो जब भी आप किसी देवी या देवता की पूजा करते हैं तो आपने अक्सर देखा होगा कि हर देवी देवता के साथ कोई न कोई पशु या पक्षी उनकी सवारी अथवा उनके साथ दैवीय कारणों से जुड़ा होता है। सांप को शिव जी के साथ, लक्ष्मी जी को उल्लू के साथ, गणेश जी को चूहे या कि दुर्गा जी को शेर पर सवार देखा जा सकता है। पुराने ज़माने के लगभग सभी सुपर हीरोज़ के साथ कोई न कोई पशु या पक्षी अवश्य होता था। अमेरिकन सभ्यता की माने तो प्रत्येक जानवर किसी न किसी ऊर्जा का प्रतीक है। उनका साथ या उनका दिखना अपने आप में बहुत कुछ कहता है। शकुन शास्त्र के अनुसार यदि ये जानवर या पक्षी आपको रास्ते में दिखलाई पड़े या कि अचानक आपसे टकरा जाएं तो इसके पीछे कई संकेत छुपे होते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को यदि रास्ते में आपको ये खास पक्षी या जानवर दिखाई पड़ते हैं या कि अचानक आपसे टकराते हैं, यहाँ तक कि यदि इनकी तस्वीर भी आपको दिखलाई पड़ती है तो इसका शुभ और अशुभ फल बताऊंगी। तो वही जानते हैं कि यदि आपको रास्ते में कोई जीव जंतु या पक्षी दिखाई पड़ता है तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, शकुन शास्त्र के अनुसार यदि रास्ते में आप कहीं जा रहे होते हैं और आपको हाथी दिखाई पड़ता है तो यह अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। हाथी को भगवान गणेश जी की सवारी माना गया है। अतः आप जिस भी कार्य करने के लिए जा रहे हैं उसे पूरे मन से करें, आपको सफलता की प्राप्ति अवश्य होगी। दोस्तों, यदि आपका कोई कार्य बन नहीं रहा है तो वह अब आपका बनने वाला है। साथ ही साथ कहीं न कहीं से आपको शुभ समाचार मिल सकता है या कि आपके घर कोई मांगलिक कार्य होने वाला है। तो यदि हाथी आपको रास्ते में दिखे तो उसे प्रणाम करके आगे बढ़ें और खुश रहें। दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं वैज्ञानिक दृष्टिकोण के अनुसार किसी भी जीव जंतु या जानवर का रास्ते में दिखना या कि इनके टकराने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वैज्ञानिक दृष्टिकोण की बात करें तो किसी भी जीव जंतु या जानवर का रास्ते में दिखना अथवा अचानक ही इनका टकरा जाना एक काम प्रक्रिया के अंतर्गत माना जाता है। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग अलग मान्यताएं मानी जाती हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण की बात करें तो रास्ते में किसी भी जीव जंतु या जानवर का दिखना एक काम प्रक्रिया के अंतर्गत माना गया है। परंतु यदि बात करें शास्त्रों की, खास तौर पर शकुन शास्त्र की, तो शकुन शास्त्र के अनुसार किसी भी जीव जंतु या जानवर का रास्ते में दिखलाई पड़ना अपने आप में कई गूढ़ रहस्य छिपाए हुए हैं, जो कि समय समय पर भविष्य में होने वाली कई शुभ और अशुभ घटनाओं से मनुष्य को अवगत कराता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में मैं आप सभी को कई अन्य जीव जंतु या जानवरों का रास्ते में मिलने का मतलब बताऊंगी। आशा करती हूँ कि आज की दी गई ये सभी जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया कमेंट करके आप अपनी राय अवश्य दें। वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपका एक लाइक और कमेंट हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जो कि हमें प्रोत्साहन देता है आपके लिए नए और अच्छे वीडियो बनाने के लिए। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।